Hello student, good evening, welcome back. So our question is A and B can complete a job together in 12.5 days and B and C can complete the same job together in 18.75 days while C and A can complete the same job together in 15 days. ठीक है, इसमें फिर आगे बोला गया in how many days will A B C together be able to complete the same job alongside D. अच्छा, यहाँ अलंग साइड D बोल दिया गया है, ठीक है, तो उसके साथ साथ D भी काम करेगा। Who is only 40% as efficient as C. D, D क्या है, 40% एफिशिएंट है C का। अच्छा, उसको तो बाद में देखेंगे, सबसे पहले यहाँ देखते हैं क्या बोला गया। A and B मतलब A प्लस B कर सकता है कितने दिन में, 12.5। 12.5 मतलब क्या हो गया, इसको फ्रैक्शन में करते हैं 25/2, 25/2 days में। उसी तरह से B and C, B plus C कितने दिन में कर सकता है, तो ये बोला गया 18.75। इसको फ्रैक्शन में करेंगे क्या हो जाएगा, 18 होल्स थ्री बाई फोर, मतलब अठारह चौक बहत्तर, तीन पचहत्तर बाई चार, ये सेवेंटी फाइव बाई फोर आ जाएगा ये, ठीक है। इसको चेंज करके देख लेना, यही आ जाएगा। फिर उसके बाद C and A can complete, C and A कितने दिन में कर सकता है, तो C and A का दिया गया है यहाँ हम लोग का 15 days. अब सबका एलसीएम ले लेंगे, 25 75 15 का आ जाएगा एलसीएम, 75 ही आ जाएगा, ठीक है। न्यूमरेटर का एलसीएम लो, डिनोमिनेटर का एचसीएफ, वही होता है फ्रैक्शन का एलसीएम। तो एलसीएम बाई एचसीएफ, न्यूमरेटर का एलसीएम, डिनोमिनेटर का एचसीएफ। 25 से 3 बार में तो 3 टू जाइए आ जाएगा 6, 75 से 1 बार में तो 4 चला जाएगा ऊपर, तो 4, फिर 15 से 5 बार में तो ये आ गया 5। तो हम लोग को मिल गया है A प्लस B कितना काम करेगा एक दिन में, 6, B प्लस C करेगा 4। तो यहाँ सबको ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, A B C D C A ये सब जो है दो दो बार आ जाएगा। तो two A plus B plus C कितने बार में कर, कितना एफिशिएंसी आ जा रहा है ये, 6 4 10 5 15, तो इसका एफिशिएंसी आ गया 15। लेकिन A plus B plus C का एफिशिएंसी तब क्या आ जाएगा, 15 का आधा, A plus B plus C का एफिशिएंसी आ जाएगा 15 का आधा मतलब 7.5। अब यहाँ देखो A प्लस B, हम लोग क्वेश्चन ऊपर में देखें तो क्या था, A प्लस B करता है 6 काम और यहाँ A plus B plus C 7.5 कर रहा है, मतलब ये C कर रहा होगा कितना, C कर रहा होगा 6 माइनस कर दो 1.5 कर रहा है C। फिर उसके बाद B प्लस C कर रहा है 4 काम, तो A कितना काम कर रहा होगा, माइनस कर दो 7.5 से, तो A का आ जाएगा हम लोग का 2.5। फिर उसी तरह से A plus B plus C से C प्लस C और A को माइनस कर देंगे तो 5 माइनस करना होगा, तो कितना आ जाएगा हम लोग का B का, तो B का आ जाएगा 5 माइनस करेंगे 7.5 से तो ये कितना आ जाएगा हम लोग का 2.5, ठीक है, सॉरी हाँ 2.5 आ गया। अच्छा वहाँ 4 माइनस किए थे क्या, ये 3.5 आएगा, A का क्या आएगा हम लोग का 3.5 आएगा, ठीक है, क्योंकि A का हम लोग B प्लस C को माइनस किए थे ना, तो 4 माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा हम लोग का 7.5 से 2.5। अब यहाँ अगर हम देखें तो A B C तीनों का लगा गया है, ठीक है। अब जो D था, D क्या था, D बोला गया था C का 40% एफिशिएंट है, ये बोला गया था ना, D who is only 40% as efficient as C।
तो D क्या हो जाएगा, C का था एक दिन का काम 1.5 और इसका 40 परसेंट क्या होता है, टू बाई फाइव, फाइव से थ्री बार में कटा तो क्या आ जाएगा हम लोग का zero point three, zero point three या वन पॉइंट फाइव था ना, तो zero point three into two zero point six, ठीक है, जीरो पॉइंट सिक्स। तो D का एफिशिएंसी आ गया जीरो पॉइंट सिक्स। अब ये चारों लोग मिल के काम करेगा तो A plus B plus C plus D का एफिशिएंसी एक दिन का क्या आ जाएगा, तो A plus B plus C plus D का एफिशिएंसी आ जा रहा है हम लोग का one point five plus three point five plus two point five, ये कितना आ गया हम लोग का, ये आ गया seven point five plus zero point six means eight point one आ जा रही है। तो A plus C plus D plus A plus B plus C plus D का एफिशिएंसी आ गया एक दिन का ये, ठीक है। अब टोटल वर्क कितना था, टोटल वर्क हम लोग माने थे सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव काम को ये लोग करेगा एट पॉइंट वन के एफिशिएंसी, तो टाइम हम लोग निकल जाएगा। तो सेवेंटी फाइव को डिवाइड डिवाइड कर देते हैं एट पॉइंट वन से, मीन्स क्या हो जाएगा हम लोग का seven fifty by eighty one. लेकिन आंसर में हम लोग को मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया है, इसलिए मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करेंगे हम लोग। तो एटी वन से डिवाइड करेंगे सेवन फिफ्टी को, तो नाइन टाइम्स में जाते हैं, नाइन वन जा नाइन, नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवन ट्वेंटी नाइन आ रहा और ये ट्वेंटी वन रिमाइंडर बचा। तो हम लोग ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे nine wholes twenty one by eighteen, nine wholes, अच्छा ट्वेंटी वन और एटीन कट रहा है ना, तो ट्वेंटी वन और एटीन थ्री से कटेगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री सॉरी एटीन नहीं एटी वन है ना, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो nine whole seven by twenty seven आ जा रहा है, ठीक है। इसको चेंज करके देख सकते हो इस तरह से। तो ऑप्शन देखते हैं, nine whole seven by twenty seven है क्या ऑप्शन में, nine whole seven by twenty seven, D option, option D is the required answer. तो इस तरह से हम लोग कर सकते हैं, विद इन थर्टी सेकेंड्स के अंदर ये कंप्लीट हो सकता है, ठीक है। बस फ्रैक्शन का हेल्प इस तरह से लेना और जल्दी जल्दी कन्वर्ट करना है, कैलकुलेशन में टाइम ज़्यादा लगने लगना नहीं चाहिए, नहीं तो समय ज़्यादा लग जाएगा, ठीक है। तो मेन इसमें डिपेंड क्या करेगा, ट्रिक यही करना है बस, क्या है कैलकुलेशन फास्ट करना है, ठीक है। कैलकुलेशन अगर टाइम लिया तो क्वेश्चन में भी टाइम ले लेगा, तो कैलकुलेशन कम होगा प्रैक्टिस करते करते, ठीक है। तो आई होप सेशन अच्छा लगा हो, अगर कहीं डाउट हो किसी स्टेप में समझ नहीं आया हो तो कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हो। Okay, bye, all the best.